Hello everyone, welcome to Free Study. So this is third video for October 2020 current affairs compilation. आज हम करेंगे पेज नंबर 29 टू 40। ये इनसाइट्स आईएएस पीडीएफ के नोट्स हैं। These are hand written notes जो कि मैंने खुद बनाए हैं एंड these are complete. कुछ भी मैंने छोड़ा नहीं है, जो उसके अंदर इंपॉर्टेंट है वो मैंने सभी लिखा है एंड इंपॉर्टेंट नहीं है तो भी मैंने लिखा है ताकि आपको ये ना लगे कि हमारा जो पीडीएफ है हमें उससे पढ़ना चाहिए, नोट से नहीं पढ़ना चाहिए। तो आप बिल्कुल इन नोट्स पर ट्रस्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। And if you want to get this PDF then by paying just a petty amount you can get this. आप ईमेल कर सकते हैं, ईमेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पेज नंबर 29 टू 40 आज हम करेंगे। स्टार्ट करते हैं who is a star campaigner से। तो यहाँ पर ये न्यूज़ में क्यों आया है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने कुछ जो नॉर्म्स हैं स्टार कंपेनर के वो रिवाइज़ किए हैं क्योंकि कोरोना वायरस चल रहा है। एंड अब क्या चेंजेस किए गए हैं कि जो मैक्सिमम होंगे वो 40 से घटाकर वो 30 कर दिए गए हैं। एंड अगर अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टी है तो 20 से घटाकर कितने कर दिए गए हैं, 15। एंड इसके साथ साथ कंपेनिंग करने से पहले उन्हें 48 घंटे पहले परमिशन लेनी होगी डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिशियल से। तो ये कुछ चेंजेस लाए हैं इलेक्शन कमीशन ने ताकि कोरोना वायरस जो है उसको देखा जा सके। एंड जो कांग्रेस एंड जो फॉर्मर एमपी थे सीएम कमलनाथ के, उनका जो स्टेटस था स्टार कंपेनर का वो भी इलेक्शन कमीशन ने हटा दिया क्योंकि इन्होंने बार बार जो model code of conduct follow करना होता है उसे वॉयलेट किया एंड जो एडवाइजरी उन्हें इशू की गई थी वो भी फॉलो नहीं की। ठीक है, तो नेम ध्यान रखिएगा। Then implications क्या होती हैं, देखिए अगर स्टार कंपेनर का स्टेटस हटा दिया गया है तो अब अगर ये कुछ भी कंपेनिंग करेंगे, मिस्टर जो कमलनाथ हैं, अगर ये कुछ भी कंपेनिंग करेंगे तो पूरा खर्चा जो होगा वो कैंडिडेट को ही बॉन्ड करना पड़ेगा। मीन्स जिनके लिए भी ये प्रचार करेंगे वही अब इनका सारा खर्चा उठाएगा। Now what is a star campaigner, कौन होते हैं star campaigner, who is a star campaigner? तो स्टार कंपेनर जो होते हैं उन्हें पार्टीज ही नॉमिनेट करती हैं एंड ये कुछ ऐसे चेहरे होते हैं जो बहुत चर्चित होते हैं, पॉपुलर होते हैं। And law and election commission के अकॉर्डिंग तो कोई स्पेसिफिक डेफिनेशन नहीं है कि स्टार कंपेनर्स कौन होते हैं। फ़ायदा क्या होता है, फ़ायदा ये होता है कि अगर स्टार कंपेनर हैं एंड अगर कोई भी खर्चा अगर इनके ऊपर किया जाता है तो वो जो कैंडिडेट का जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर होता है उसके अंदर ऐड नहीं किया जाता। तो कैंडिडेट के इलेक्शन एक्सपेंडिचर की लिमिट होती है, तो अगर ये बच जाते हैं तो थोड़ा सा जो लिमिट है उसके अंदर ही जो कैंडिडेट होता है वो प्रचार प्रसार भी करा देता है एंड साथ में उनका एक्सपेंडिचर भी ऐड नहीं होता। नाउ देखिए, अगर कैंडिडेट मान लीजिए, अगर जो कमलनाथ हैं, अगर वो मान लीजिए किसी के लिए आ, कंपेनिंग करने आए हैं एंड अगर वो कैंडिडेट भी एंड साथ में जो स्टार कंपेनर हैं, अगर वो दोनों के दोनों रैली में साथ स्टेज शेयर कर रहे हैं तो जो भी खर्चा होगा वो आ, उस कैंडिडेट के खर्चे में जोड़ा जाएगा, सिर्फ ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस को छोड़कर। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पोस्टर या फोटोग्राफ भी है तो भी सारा खर्चा इलेक्शन जो मीन्स लड़ने जा रहा है कैंडिडेट उसमें जोड़ दिया जाएगा। अगर मान लीजिए दो कैंडिडेट हैं और स्टार कंपेनर को साथ में यूज़ कर रहे हैं, उनके साथ खड़े हैं, स्टेज शेयर कर रहे हैं, कोई फ़ोटो पोस्टर यूज़ कर रहे हैं, तो इन दोनों कैंडिडेट के बीच में जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर होगा वो क्या हो जाएगा, डिवाइड। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। यहाँ पे एक जो वर्ड है वो बहुत ब्लर सा हो गया है, गवर्नमेंट है। यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो पोल स्पेंड सीलिंग है वो टेन परसेंट तक बढ़ा दी है। अब देखिए ये अगेन इसलिए बढ़ाई है, स्टार कंपेनर इसलिए कम किए क्योंकि भीड़ ना हो, कोरोना वायरस ना फैले, एंड पोल जो स्पेंड की सीलिंग है वो इसलिए बढ़ा दी क्योंकि अब ऐसे खर्चे करने होंगे बाकी चीज़ों पर जैसे कि कोरोना वायरस से बचने के लिए, तो पोल स्पेंड की सीलिंग भी बढ़ा दी गई है टेन परसेंट तक। ये असेंबली एंड लेजिस्लेटिव जो हमारी लोकसभा इलेक्शंस है दोनों के लिए लागू होगा। इसके लिए जो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स 1961 है उसे भी अमेंड किया गया एंड ऐसा लास्ट टाइम भी हुआ था 2014 में। नाउ इसका इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस यही है, एक तो इलेक्शन कमीशन ने इसको रिकमेंड किया है, ये एक तरीके से रिलीफ प्रोवाइड करेगा पॉलिटिकल पार्टीज़ को एंड कैंडिडेट्स को। नाउ ये जो एडिशनल एक्सपेंडिचर है इसकी लिमिट क्यों बढ़ाई गई है? क्योंकि सैनिटाइजर्स पे पैसा खर्च होगा, क्राउड्स को मास्क देने में, रेगुलेशन करने में, तो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स बने रहें, तो इसीलिए जो पोल सीलिंग की अमाउंट है वो क्या कर दी गई है, बढ़ा दी गई है। नाउ चेंजेस के अकॉर्डिंग ये आप थोड़ा सा देख सकते हैं। लोकसभा पोल में सत्तर लाख रुपए पहले खर्च कर सकते थे, अब 77 लाख खर्च कर सकते हैं। स्टेट या यूनियन टेरिटरी में 54 लाख कर सकते थे, अब 59.4। असेंबली में अगर इलेक्शंस होते हैं तो पहले 28 लाख कर सकते थे, अब 30.8 एंड 20 था पहले, अब स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में एंड अब कितना है 22। ओके, सो ये आप थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा। देन देखिए मेजर्स टू इंश्योर ट्रांसपेरेंसी, यहाँ पे अब ट्रांसपेरेंसी कैसे लाई जाएगी, जो कैंडिडेट्स होंगे उन्हें जो अपना अकाउंट है इलेक्शन एक्सपेंसेस का वो इलेक्शन कमीशन के साथ फाइल करना होगा। एंड अगर मान लीजिए इन्होंने खर्चा इससे ज़्यादा किया तो तीन साल तक ये डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे according to section ten of representation of peoples act 1951। Ceiling लगाने की क्यों ज़रूरत होती है? मान लीजिए अगर कोई एक गरीब इंसान या कोई ऐसा इंसान है इलेक्शन में खड़ा होता है, दूसरी तरफ कोई ऐसा इंसान है जिसके पास बहुत सारा पैसा है, तो अगर ये जो बंदा होगा जिसके पास ज़्यादा पैसा है ये क्या करेगा, लोगों को पैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है या कुछ भी कर सकता है, लोगों को लुभाने की कोशिश कर सकता है। तो इसीलिए सरकार क्या करती है, एक लिमिट सेट कर देती है कि आप बस इतना ही पैसा खर्च कर सकते हैं, तो उससे लोग जो होंगे वो पैसों के लालच में आकर वोट नहीं देंगे। तो इसलिए सीलिंग लगाई जाती है ताकि एक लेवल प्लेइंग फील्ड दोनों के, मतलब जो भी कैंडिडेट्स लड़ रहे हैं उनके लिए एक लेवल प्लेइंग फील्ड आ सके। एंड लॉ कमीशन की भी टू फिफ्टी फिफ्थ रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा था कि जो बिग डोनर्स हैं या जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन पर थोड़ा लगाम रखने की ज़रूरत है। और क्या रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, तो इलेक्शन कमीशन ने ये भी सजेस्ट किया कि representation of people act and जो इलेक्शन रूल्स का जो कंडक्ट है 1961 उसके रूल 90 में भी चेंज करना चाहिए कि 50% ही आप अमाउंट ले सकते हैं एंड उससे कम नहीं, एंड उसको मल्टीप्लाई कीजिए नंबर ऑफ कैंडिडेट से। तो ये जस्ट सजेशन है, अभी जब ये लागू होगी तो उसको थोड़ा हम और अच्छे से पढ़ेंगे। कुछ ऑब्जर्वेशंस, ये केस का नाम ध्यान रखिएगा, पेपर में आप यूज़ कर सकते हैं मेंस में, कंवर लाल गुप्ता वर्सेस अमरनाथ चावला केस। तो इसके अंदर कहा गया था कि मनी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, मनी से जो है वो लोग वोट्स को ना अपनी तरफ आकर्षित करें, इसीलिए एक सीलिंग लगानी ज़रूरी है। ये कुछ कमिटीज़ के नाम हैं, इनमें से आपको जो याद रह जाए वो आप यूज़ कर सकते हैं। लॉ कमीशन की वन सेवेंटियथ रिपोर्ट आई थी, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की रिपोर्ट आई थी 2004 में कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कैसे करने चाहिए। गोस्वामी कमेटी आई थी 1990 में, वोहरा कमेटी आई थी 1993 में, इंद्रजीत कमेटी आई थी 1998 में। देन एक नेशनल कमीशन आई थी जो कि वर्किंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को रिव्यू करे 2001 में, सेकेंड एआरसी आई थी 2008 में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप ध्यान रखिएगा, पेपर में यूज़ आप इन्हें कर सकते हैं। लॉ कमीशन की 255 रिपोर्ट आई थी जिसपे कहा था कि पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन पर लिमिट लगाने की ज़रूरत है, नॉर्म्स एंड रिक्वायरमेंट्स का जो डिस्क्लोजर है वो ज़रूरी है, स्टेट फंडिंग ऑफ इलेक्शंस के बारे में भी ध्यान रखना ज़रूरी है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके मेंस के आंसर राइटिंग को भी बहुत इन्हेंस करेंगे एंड मैंने बिल्कुल आंसर राइटिंग फॉर्म में लिखने की कोशिश की है। I think and I wish कि आपको ये यूज़फुल रहे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करते हैं रिवर बोर्ड्स। तो अब ये रिवर बोर्ड्स क्यों न्यूज़ में आए हैं, क्योंकि कृष्णा एंड गोदावरी रिवर के जो मैनेजमेंट बोर्ड्स हैं उनको लेके कुछ कॉन्फ्लिक्ट है, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना के बीच में। हालांकि पहले दोनों स्टेट एक ही स्टेट हुआ करती थी, लेकिन 2014 में दोनों अलग हो गई। एंड एपेक्स काउंसिल ने डिसाइड किया है, एपेक्स काउंसिल एक बनाई जाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी under Andhra Pradesh reorganisation act 2014, ताकि इनके रिवर मैनेजमेंट बोर्ड्स को सुपरवाइज किया जा सके। यहाँ पे एक जल शक्ति मिनिस्टर होंगे एंड सीएम होंगे तेलंगाना के एंड आंध्र प्रदेश के। तो ये एक एपेक्स काउंसिल बनाई जाएगी। आउटकम्स क्या होंगे, दोनों जो स्टेट्स हैं उन्हें डिटेल्ड प्रोजेक्ट जो बोर्ड्स हैं वो सबमिट करना होगा। इस तरीके से इन्हें काम करना होगा कि पानी का कितना शेयर जो है वो आंध्र प्रदेश को मिले, कितना तेलंगाना को मिले। जो हेडक्वार्टर होगा आपकी कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड का वो आंध्र प्रदेश में होगा। एंड जो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं उन्हें सुप्रीम कोर्ट से केस भी क्या करना पड़ेगा, विड्रॉ करना पड़ेगा। अब थोड़ा हम स्टैटिक पॉइंट पे चले जाते हैं कि inter state river water disputes क्या होते हैं। तो आर्टिकल 262 में लिखा हुआ है कि अगर दो स्टेट के बीच में वाटर डिस्प्यूट होता है तो उसे कैसे सॉल्व किया जाए, एंड पार्लियामेंट कानून के थ्रू थ्रू इनकी इनकी हेल्प कर सकती है। एंड पार्लियामेंट जो है वो ये भी कह सकती है कि ना ही तो सुप्रीम कोर्ट एंड ना ही कोई दूसरा कोर्ट अपने जुरिस्डिक्शंस का यूज़ करे। नाउ टू लॉज हैं, एक तो है रिवर बोर्ड्स एक्ट 1956 एंड दूसरा है inter state water disputes act 1956। River boards act 1956 central government ने बनाया था ताकि inter state river and river valleys का रेगुलेशन एंड डेवलपमेंट की जा सके। वहीं inter state water disputes act जो है इसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट ने ट्रिब्यूनल सेटअप किया एंड इनके जो डिसीजंस होते हैं ट्रिब्यूनल के वो फाइनल होते हैं एंड पार्टीज़ को वो मानने ही पड़ते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन पार्टी सिंबल्स कैसे डिसाइड करती हैं। तो बिहार असेंबली इलेक्शंस के अंदर काफ़ी सिंबल्स देखे गए, जैसे चपाती रोलर देखा गया, डोली देखी गई, बैंगल्स देखे गए, कैप्सिकम जो शिमला मिर्च होती है वो सब देखे गए। तो थोड़ा इलेक्शन सिंबल्स के बारे में जानते हैं। एक तो इलेक्शन सिंबल्स की ज़रूरत क्यों है? ज़रूरत इसीलिए ही है, काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं या पढ़े लिखे भी हैं तो सिर्फ वो सिंबल देखते हैं एंड उसके अकॉर्डिंग वोट डालते हैं। तो जो अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टीज़ हैं या जो इंडिपेंडेंट पार्टीज़ हैं, देखिए बीजेपी एंड कांग्रेस को ऑलमोस्ट सबको पता होता है, लेकिन बाकियों के लिए थोड़ा ये सिंबल ज़रूरी हो जाता है। तो अलग अलग लोगों को बीच में डिफ्रेंशिएशन किया जा सके, वोटर्स जो हैं वो ईजिली वोट कर सके, इसलिए इलेक्शन सिंबल्स को यूज़ करते हैं। नाउ दो तरीके के इलेक्शन सिंबल्स होते हैं। पहले तो ये किस ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, किस एक्ट के अकॉर्डिंग है। इलेक्शन सिंबल्स ऑर्डर 2017 के अकॉर्डिंग एक होते हैं रिजर्व्ड सिंबल्स, एक होते हैं फ्री सिंबल्स। रिजर्व्ड सिंबल्स उन्हें मिलेंगे जो कि आठ नेशनल पार्टीज हैं एंड 64 स्टेट पार्टीज हैं, मीन्स ये इनके लिए रिजर्व्ड हैं, ये किसी को नहीं मिल सकते। फ्री जो है ये 200 फ्री सिंबल्स हैं जो कि अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टीज को मिलते हैं। अब सिंबल्स कैसे एलोकेट किए जाते हैं? जो भी पार्टी होती है या जो भी कैंडिडेट होता है उनको एक लिस्ट दी जाती है कि ये थ्री सिंबल्स हैं फ्री सिंबल्स में से, जब भी वो नॉमिनेशन पेपर फिल करते हैं तब उनको ये सिंबल्स दिए जाते हैं। फिर first come first serve basis पे दिया जाता है, जो पहले आ जाता है उसको वो सिंबल अलॉट कर दिया जाता है। जब अगर मान लीजिए कोई रिकॉग्नाइज्ड पार्टी थी, रिकॉग्नाइज्ड पार्टी थी तो उनका तो जो सिंबल है वो फिक्स्ड था, लेकिन अगर मान लीजिए वो जो रिकॉग्नाइज्ड पार्टी है वो टूट गई तो इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा कि किसको क्या सिंबल देना है, किसको क्या सिंबल नहीं देना। तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन की कुछ पावर्स भी आ जाती हैं। एक तो इलेक्शन सिंबल्स ऑर्डर 1960 है एंड इलेक्शन कमीशन है, ये रिकॉग्नाइज करते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ कौन सी होंगी, किसको क्या सिंबल देना है। पैराग्राफ 15 के अंदर ये डिसाइड करते हैं कि अगर कोई डिस्प्यूट होता है सिंबल से रिलेटेड तो वो कैसे सॉल्व करना है। एंड इलेक्शन कमीशन ही अथॉरिटी है जो कि इन डिस्प्यूट्स पर या इन मर्जर पर डिसाइड कर सकती है। एंड सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि हाँ, इलेक्शन कमीशन ही डिसाइड करेगी कौन से केस के अंदर, Sadiq Ali and another versus election commission of India के अंदर इन 1971। सभी केसेस के नाम मैंने लिखे हैं। एंड अगेन मैं आपको देखिए विश्वास दिलाती हूँ कि ये जो नोट्स हैं these are complete, आपका कोई भी पॉइंट छूटेगा नहीं, आपको आंसर राइटिंग फॉर्म में ये सबसे बड़ी बात इस तरीके से ये मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करेंगे national commission for protection of child rights. तो ये क्यों न्यूज़ में आई है? क्योंकि इन्होंने अपना कुछ पावर यूज़ की इस कमीशन ने, थोड़ा देखते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने अब इनसे रिस्पॉन्स मांगा है national commission for protection of child rights से। क्यों मांगा है? क्योंकि national commission for protection of child rights ने एट स्टेट्स को लिखा था कि वहाँ पर जो बच्चे केयर होम्स के अंदर रह रहे हैं वो चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ के पास उन बच्चों को लेकर आएँ ताकि इमीडिएट रिपैट्रिएशन हो सके उन विद their families. Now क्या इशू है, थोड़ा इसको और देख लेते हैं। इशू ये है, एनसीपीसीआर ने, that is protection for child rights ने Telangana, sorry this is not Telangana, this is Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Telangana, Mizoram, Karnataka, Kerala, Maharashtra, Meghalaya, इनको लिखा था कि 1.84 लाख चिल्ड्रन आपके केयर होम्स में रह रहे हैं, अब इन बच्चों को एक फेमिलियर एनवायरनमेंट की ज़रूरत है, तो आप इन बच्चों को फेमिलियर एनवायरनमेंट प्रोवाइड कीजिए। Now court ने क्या कहा, कोर्ट ने national commission for protection of child rights से कहा कि ये जो रिपैट्रिएशन है क्या ये इंडिविजुअल बेसिस पर नहीं हो सकती है? मीन्स सभी स्टेट्स को एक साथ बोलना, सभी बच्चों को एक साथ लेके जाना। एंड जो एनसीपीसीआर ने किस बेसिस पर ये जो डायरेक्शंस हैं वो स्टेट्स को इशू की हैं एंड कर भी सकती हैं डायरेक्शंस इशू या फिर नहीं। तो थोड़ा देख लेते हैं एनसीपीसीआर क्या है। National council for protection of child rights 2007 में इस्टेब्लिश किया गया था under commission for protection of child rights act 2005। And ये किसके कंट्रोल में काम करते हैं? Ministry of women and child development के। इसमें वो बच्चे होते हैं जो 0 से लेके 18 साल के हों। राइट टू एजुकेशन एक्ट के अकॉर्डिंग जो national commission for protection of child rights है, अगर इनके पास कोई कंप्लेंट आते हैं तो ये उनकी इंक्वायरी कर सकते हैं, किसी को समन भी भेज सकते हैं, मजिस्ट्रेरियल इंक्वायरी को भी बोल सकते हैं, रिट पिटीशन भी फाइल कर सकते हैं, इवन गवर्नमेंट को भी अप्रोच कर सकते हैं कि ऑफेंडर को प्रोसिक्यूट कीजिए। अब ये जो national commission for protection of child rights है, इसके अंदर कौन-कौन होता है, मीन्स इसकी कॉम्पोजिशन क्या है। एक चेयरपर्सन होता है, छः मेंबर्स होते हैं एंड जो छः मेंबर्स हैं उनमें से एटलीस्ट टू क्या होनी चाहिए, विमेन होनी चाहिए। अब इनको कौन अपॉइंट करता है? अपॉइंट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट। कितने टाइम के लिए? तीन साल के लिए, सिर्फ तीन साल के लिए है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एंड जो चेयरपर्सन है उनकी जो मैक्सिमम एज होती है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स एंड जो मेंबर्स होते हैं उनकी मैक्सिमम एज होती है।
अब देखिए क्या कहा गया कि इन बच्चों को चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ के सामने लाया जाए। तो sections 27 subsection 1 of juvenile justice act 2015 ये कहता है कि जो चाइल्ड वेलफेयर कमिटीज़ हैं वो स्टेट गवर्नमेंट बनाती है हर डिस्ट्रिक्ट के लिए। एंड यहाँ पे एक चेयरपर्सन होते हैं, फोर अदर मेंबर्स होते हैं। स्टेट में है तो स्टेट गवर्नमेंट इन्हें अपॉइंट करती है। ओके, एंड इनकी जो एज होनी चाहिए वो मोर देन 35 ईयर्स होनी चाहिए। मिनिमम इनके पास सेवन ईयर्स का एक्सपीरियंस हो बच्चों के साथ काम करने का। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। एक नेशनल अथॉरिटी बनने जा रही है for the recycling of ships. So this is something new and news में ये काफ़ी टाइम से है। पहले रिसाइकलिंग ऑफ शिप्स एक्ट 2019 भी आ, बनाया गया था, जिसके सेक्शन थ्री के अकॉर्डिंग ये नोटिफिकेशन इशू किया गया है। अब जो डायरेक्टर जनरल होंगे शिपिंग के, वो सब कुछ कंट्रोल, एडमिनिस्टर, सुपरवाइज करेंगे एंड वही फाइनल अथॉरिटी होंगे कि किसी शिप को एंड किसी आ, को अप्रूवल देना है या फिर नहीं देना है। तो एक कन्वेंशन भी है, इंटरनेशनल कन्वेंशन भी है, Hong Kong convention for ship recycling. तो ये शिप रिसाइकलिंग एक्ट 2019 के अकॉर्डिंग इंडिया जो है वो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग इसमें मेंबर है एंड कन्वेंशन अभी आनी बाकी है, इसको रेटिफाई नहीं किया है फिफ्टीन नेशंस ने, जो कि फोर्टी परसेंट जो वर्ल्ड की जो शिपिंग है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। सो एंड थ्री परसेंट ये थोड़ा इंपॉर्टेंट नहीं है कि not less than three percent of combined का टनेज, कंबाइंड टनेज जो है वो तीन परसेंट से कम नहीं है एंड जो वर्ल्ड जो मर्चेंट शिपिंग ग्रॉस टनेज है वो फोर्टी परसेंट है। अब इंडिया जो है, इंडिया देखिए ये ध्यान रखिएगा लार्जेस्ट शिप ब्रेकिंग प्लेयर है इन द वर्ल्ड, मतलब सत्तर परसेंट ग्रॉस टनेज हम हर साल जो है वो करते हैं एंड हमारे बाद बांग्लादेश करता है, पाकिस्तान की थर्ड पोजीशन है, चाइना की फोर्थ पोजीशन है। इंडिया में थर्टी परसेंट जो काम है शिप्स को तोड़ने वाला, यानी कि टू फिफ्टी शिप्स जो रिसाइकल होती हैं वो ज़्यादातर गुजरात के अलंग में होती हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, इंडियन बैंक्स एसोसिएशन। तो इंडियन बैंक्स एसोसिएशन ने क्या किया है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के MD and chief executive officer Rajkiran Rai ji ये एसोसिएशन चेयरमैन बन गए हैं इंडियन बैंक एसोसिएशन के 2020 से लेके 2021 तक। तो अब ये इंडियन बैंक एसोसिएशन क्या है, ये 1946 में बनाई गई थी, 1946 में, जहाँ पे सभी इंडियन बैंक्स एंड जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है उनका एक एसोसिएशन है ताकि बैंकिंग को क्या किया जा सके, मजबूत किया जा सके। पहले इसके अंदर सिर्फ 22 बैंक्स थे, लेकिन आज की डेट में इसके अंदर 237 बैंक्स हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, national company law appellate tribunal. तो national company law appellate tribunal ने क्या किया है, देखिए जब कोई नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के अगेंस्ट जाता है तो फिर वो national company law appellate tribunal के अंदर जाएगा। नाउ इन्होंने एक अपील जो है वो खारिज कर दी <clears throat> Sorry, against Siemens Gamesa renewable energy private limited. किस बेसिस पर? क्योंकि इनके ऊपर क्लेम लगाया गया था कि इन्होंने कुछ सेटलमेंट ड्यूज पे नहीं किए हैं। तो national company law appellate tribunal company act 2013 के अकॉर्डिंग बनाई जाती है। ये अपील सुनते हैं नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के खिलाफ, in insolvency and bankruptcy code के खिलाफ and competition commission of India के खिलाफ। ठीक है, तो अगर इनसे कोई संतुष्ट नहीं है तो फिर वो national company law appellate tribunal के अंदर जाता है। तो national company law appellate tribunal के अंदर एक प्रेसिडेंट होते हैं, वो चेयरमैन भी होते हैं एंड जुडिशियल मेंबर्स भी होते हैं। इन्हें अपॉइंट किया जाता है क्योंकि देखिए आप ट्रिब्यूनल हैं तो आपकी कोई जो पोस्ट होगी वो कुछ इंपॉर्टेंट है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसल्ट करके अपॉइंट किया जाता है। एंड जो मेंबर्स या जो दूसरे टेक्निकल मेंबर्स होते हैं उन्हें एक कमेटी बनाई जाती है। उस कमेटी के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, अगर वो नहीं है तो उनका कोई नॉमिनी चेयरपर्सन बनेगा। सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर जज हैं या फिर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं वो मेंबर होते हैं। सेक्रेटरी जो होते हैं मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में वो मेंबर्स होते हैं। सेक्रेटरी होते हैं ministry of law and justice में वो इसके मेंबर होते हैं। Department of financial services and finance minister उसके जो सेक्रेटरी हैं वो मेंबर होते हैं। एंड ये सब पाँचों लोग की मिलकर एक कमेटी बनाई जाएगी। ये कमेटी सिलेक्ट करेगी कि national company law appellate tribunal के अंदर कौन मेंबर्स एंड टेक्निकल मेंबर्स होंगे। चलिए एलिजिबिलिटी क्या है? चेयरपर्सन अगर बनना है तो जज होने चाहिए सुप्रीम कोर्ट के या फिर चीफ जस्टिस होने चाहिए हाई कोर्ट के। जुडिशियल मेंबर बनना है तो जज होने चाहिए हाई कोर्ट के या फिर किसी ट्रिब्यूनल के जुडिशियल मेंबर कम से कम पाँच साल या उससे ज़्यादा के लिए। अगर टेक्निकल मेंबर बनना है तो पच्चीस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इसी रिलेटेड फील्ड में। एंड टर्म ऑफ ऑफिस क्या है? पाँच साल। एंड मेंबर के लिए भी, उस चेयरपर्सन के लिए भी पाँच साल है। एंड ये एडिशनल फाइव ईयर्स के लिए भी रीअपॉइंट हो सकते हैं। इसको कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी के टॉपिक में भी हम यूज़ कर सकते हैं। जिनका भी कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी ऑप्शनल हो तो वो कमेंट सेक्शन के अंदर लिखिएगा, क्योंकि मेरा भी कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी ऑप्शनल है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करेंगे finance minister ministry to divest wildlife institute of India. Now ये जो wild life institute of India है ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है ministry of environment forest and climate change के अंदर। एंड एक एंग्जाइटी आ गई है साइंटिस्ट के बीच में। कंसर्न्स क्या है? कंसर्न्स ये है कि इस इंस्टीट्यूट का, wild life institute of India का मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि environment forest and climate change की मिनिस्ट्री को एडवाइस दे कि इन्होंने किस तरीके से काम किया है एंड इनके जो रोल है वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मीन्स ये एम ओ ई एफ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। नो जो गवर्नमेंट है वो इनकी फंडिंग भी कट करने जा रहे हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट से।
एंड ये सिर्फ एक डीम्ड यूनिट बन जाएगी जो सिर्फ टीचिंग एंड रिसर्च में काम करेगी। तो फाइनेंस कमीशन फिर इनका जो रोल है वो ऐसा क्यों कम कर रहा है? क्योंकि जो मूव है वो इसीलिए है क्योंकि एक रिव्यू किया गया, एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट ने किया, 194 ऑटोनॉमस बॉडीज़ का किया जो कि 18 मिनिस्ट्रीज़ को बिलोंग करती हैं, जिसमें से 109 जो है वो 26 में मर्ज हो गई हैं। एंड गवर्नमेंट ये भी सोच रहा है कि 23 को और डिसएंगेज कर दिया जाए, जिसमें से एक जो है वो wild life institute of India भी है। तो ये जो ऑटोनॉमस बॉडीज़ होती हैं इन्हें मिनिस्ट्री या जो डिपार्टमेंट्स होते हैं वही सेटअप करते हैं, एंड इनका मे फंडिंग वगैरह भी ग्रांट्स इन एड से मीन्स डिपेंड करता है कि इनके इंटरनल सोर्सेज ऑफ इनकम क्या है, एंड इनकी टर्म जो होती है वो भी फाइव ईयर्स होती है। तो गवर्नमेंट ऐसे स्टेप्स क्यों ले रहा है? क्योंकि गवर्नेंस इश्यूज़ हैं, क्योंकि इतने सारी बॉडीज़ बना दी गई हैं बट उनके ऊपर कंट्रोल करना, उनको गवर्न करना, वो काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो इश्यूज़ यही हैं कि एक तो इनकी अकाउंटेबिलिटी जो है वो घटती हुई नज़र आ रही है, रिक्रूटमेंट इश्यूज़ रहते हैं, ऑडिट प्रोसीजर अच्छा नहीं है, तो ये सब कारण गवर्नमेंट ने बताया कि इसलिए हम इसे क्या करने जा रहे हैं, ख़त्म करने जा रहे हैं। अब देखिए, किसी ऑटोनॉमस बॉडी को ख़त्म ना करके अगर उसको रिफॉर्म किया जाए तो कैसे कर सकते हैं? एक लीगल फ्रेमवर्क बनाया जाए, एक टास्क फोर्स सेटअप किया जाए, ठीक है, जैसे कि S S C, U P S C है, इनके नंबर्स को रैशनलाइज किया जाए, एक कोलैबोरेटेड अप्रोच बना सकते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से भी काम किया जा सकता है instead of disengaging them. Then next topic करेंगे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स। तो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स क्या होती हैं एंड इसको देखते हैं। तो 17 OCTOBER को सेंटर ने जम्मू एंड कश्मीर पंचायत राज एक्ट 1989 को अमेंड किया एंड कहा कि डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स बनाइए। ये legislation ministry of house affairs लेकर आई। जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स हैं ये डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग या जो जितने भी डेवलपमेंट बोर्ड्स हैं हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर उन्हें रिप्लेस करेंगे एंड इनका टर्म फाइव ईयर्स होगा। ये जो काउंसिल होगी इसके अंदर कम से कम एक साल में चार मीटिंग होंगी, मतलब तीन महीने में एक बार, एक क्वार्टर में एक बार। इसके अंदर 14 इलेक्टेड मेंबर्स होंगे हर डिस्ट्रिक्ट के लिए। जो इलेक्टोरल प्रोसेस होगी उसमें रिजर्वेशन भी होगी S C S T women के लिए, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट वो डी सी भी होंगे, मीन्स डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो होंगे वो सी ई ओ भी होंगे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के। नाउ जो मेंबर्स होंगे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के उन्हें कौन इलेक्ट करेगा? उन्हें डायरेक्टली वोटर्स ही इलेक्ट करेंगे यूनियन टेरिटरीज के अंदर, ठीक है। कोई डाउट रह जाता है तो आप प्लीज़ बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन के अंदर, क्योंकि आप थोड़ा बताते नहीं हैं कि क्या डाउट है, या फिर तो सब समझ में आ जाता है, तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है अगर सब समझ में आ जाता है। वैसे अगर नहीं भी आता तो अगर आप दोबारा से वीडियो को रिवाइंड करके सुनेंगे उसके बाद हार्डली आपको टेन मिनट्स ही लगेंगे इन पेजेस को रिवाइज करने में। Believe me this is very easy and current affairs के साथ साथ आपकी आंसर राइटिंग भी प्रैक्टिस होगी, क्योंकि क्वेश्चंस जो हैं मेंस के क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो इसी तरीके से बनेंगे, यही टॉपिक्स होते हैं, ठीक है। तो आप ईजीली इनको रिवाइज कर सकते हैं, इतना टफ नहीं है करंट अफेयर्स करना। चलिए नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। महाराष्ट्र ने सीबीआई को जो जनरल कंसेंट दिया था वो विड्रॉ कर लिया।
नो सीबीआई गवर्न होती है Delhi special police establishment act से, जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की कंसेंट लेना ज़रूरी हो जाता है अगर स्टेट में इन्वेस्टिगेशन करनी है। दो तरीके के कंसेंट होते हैं, एक होता है स्पेसिफिक मीन्स किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए, एक होता है जनरल। जनरल जो होता है वो नॉर्मली दे दिया जाता है, जैसे मान लीजिए कोई ऑफिसर्स हैं, ठीक है, जैसे उनके खिलाफ अगर कुछ शिकायत आई है वो देखनी है तो वो जनरल के अंदर आता है। अब अगर विड्रॉल कर दिया तो सीबीआई को कंसेंट लेना पड़ेगा। अगर कोई भी केस, ये एमएच मीन्स महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर अगर कोई भी केस रजिस्टर होता है तो सीबीआई को पहले उनसे परमिशन लेनी होगी। एंड ये किया गया है under section six of Delhi special establishment act 1946 के अंदर। तो अब, अब ये है कि सीबीआई देखिए अगर कोई पहले से ही ओल्ड केस को इन्वेस्टिगेट कर रही थी तो वो उसको दोबारा से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये आप देख ही रहे होंगे महाराष्ट्र में क्या चल रहा है, सो इससे रिलेटेड थोड़ा आप उसको समझ सकते हैं। चलिए now IT ministry working to comply with CIC order on Aarogya Setu. Aarogya Setu आप सबने सुना होगा, कोरोना वायरस की एक एंड्रॉयड आईओएस ऐप थी, कोरोना वायरस को ट्रैक करती है, गवर्नमेंट ने लॉन्च की थी। नाउ आरटीआई की क्वेरी आई है, थोड़ा इशू देख लेते हैं। जो IT ministry है एंड जो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स काउंसिल है, उन्होंने उनको एक तरीके से जो आपका सीआईसी है, जो आपके चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स होते हैं, उन्होंने स्लैम कर दिया कि वो आरटीआई को इंफॉर्मेशन क्यों नहीं दे रहे हैं about the creation of this app. तो सीआईसी जो चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन है वो 2005 में बने थे अंडर आरटीआई एक्ट 2005 एंड ये हर साल रिपोर्ट भी देते हैं सरकार को कि आरटीआई एक्ट की जो इम्प्लीमेंटेशन है उसको अच्छे से किया जा रहा है या फिर नहीं। Then देखिए सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, तो सीवीसी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन जिसका थोड़ा बहुत तालमेल हम देखते रहते हैं यूपीएससी के साथ भी, आपने अगर लक्ष्मीकांत पढ़ी होगी तो यहाँ पर ईमेल के थ्रू अब जो है वो रिसीव करेंगे ये, कोई भी अगर किसी के खिलाफ शिकायत करनी है एक नवंबर के बाद से, चाहे board level, all India level, central service officials हों, चाहे कोई भी हो। तो ये जो सीवीसी थी ये पहले एक रिजोल्यूशन के थ्रू क्रिएट की गई थी, संतानम कमेटी, ये पेपर के अंदर वैसे पूछा जा चुका है एंड यूपीएससी में ही कि संतानम कमेटी के रिजोल्यूशन के थ्रू इसको क्रिएट किया गया था, लेकिन फिर 1964 में क्रिएट किया गया था। अब यहाँ से थोड़ा सा रब हो गया, सॉरी फॉर that. तो 2003 में इन्हें स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला था। ये रिपोर्ट देते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को एंड इन्हें कोई भी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट कंट्रोल नहीं करता। इसके अंदर एक चीफ विजिलेंस कमिश्नर होते हैं और दो विजिलेंस कमिश्नर्स होते हैं। प्रेसिडेंट इन्हें अपॉइंट करते हैं। प्रेसिडेंट अपने आप तो अपॉइंट करेंगे नहीं, वो रिकमेंडेशन लेंगे किसकी, प्राइम मिनिस्टर की, होम मिनिस्टर की एंड लीडर ऑफ अपोजिशन की। इनका जो टाइम पीरियड है वो चार साल और पैंसठ साल जो भी अर्ली हो जाए। एंड इनको अगर हटाना है इनके पद से तो वो भी प्रेसिडेंट ही हटाएंगे। कब हटाएंगे? अगर ये कुछ मिसबिहेव एंड या कोई इनकैपेसिटी है। इनकैपेसिटी कैसे डिसाइड होगी? सुप्रीम कोर्ट इंक्वायरी के थ्रू।
आज का लास्ट टॉपिक करेंगे PM Svanidhi, that is prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi. And इसमें जो फूड टेक स्विगी जो है, खाना आपने भी कभी ऑर्डर किया होगा इससे, इन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ministry of housing and urban affair से, ताकि जो भी स्ट्रीट वेंडर्स हैं, जैसे आपकी गली में भी कुछ लोग कुछ बेचने आते होंगे, उनको एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे लाया जा सके, क्योंकि स्विगी का काम ही ये होता है। नाउ एक micro credit facility Svanidhi scheme के अकॉर्डिंग दी जाएगी, दस हज़ार रुपये तक का लोन दिया जाएगा पचास लाख से ज़्यादा वेंडर्स तक, वो वेंडर्स जिनका काम चौबीस मार्च दो हज़ार बीस से पहले तक चल रहा था। ये इस, जो स्कीम है ये मार्च दो हज़ार बाईस तक वैलिड है। एंड जो आपका सिडबी है, that is small industrial development bank of India, वो इसका टेक्निकल पार्टनर है। एंड जितनी भी मिडल एंड स्मॉल एंटरप्राइजेज है उनके लिए एक क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट फंड भी बनाया जाएगा। अगर ये टाइमली या फिर अर्ली अपना पैसा जो है वो वापस चुका देते हैं तो इनको सब्सिडी भी दी जाएगी, इंटरेस्ट सब्सिडी सेवन परसेंट की, एंड डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू इन्हें मिल जाएगी। एंड हाँ, अगर पहले भी प्रोवाइड कर देते, अगर ये पैसा पहले चुका देते तो कोई पेनल्टी भी नहीं होगी। इसके अंदर सभी ठेला वाला, रेडी वाला, थैली पाड़ वाला, होकर्स, वेंडर्स, सभी लोगों को इंक्लूड किया गया है। So thank you so much. देखिए करंट अफेयर्स के नोट्स बनाना एंड फिर उनको पढ़ाना ये इजी नहीं है, but I am making it very easy for you, क्योंकि हम जगह जगह से, आप कहीं से द हिंदू देखते होंगे, कहीं से आप क्वेश्चंस देखते होंगे, तो अगर आप सिर्फ आ, मेरी वीडियोस पे भी ट्रस्ट करेंगे, बिलीव मी, हर एक टॉपिक हम करते हैं, क्योंकि आ, मैं एक वेल नोन वेबसाइट के पीडीएफ से नोट्स बनाकर पढ़ा रही हूँ। पहले देखिए पीडीएफ से ही पढ़ाते थे, लेकिन कॉपीराइट स्ट्राइक की ना आए उसके डर की वजह से मैंने नोट्स बनाने शुरू किए, क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक्स आ जाती है तो फिर चैनल बंद हो जाता है। तो इसीलिए मैं नहीं चाहती, क्योंकि मेहनत हम कर रहे हैं तो जस्ट फॉर पीडीएफ की चैनल पे कोई स्ट्राइक आए। इसीलिए आप इन वीडियोस के अंदर एंड अगर आप इन पीडीएफ को आ, मेरे नोट्स को रेगुलरली फॉलो करेंगे तो बिलीव मी आपका करंट अफेयर जो है वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। And I will be very happy कि अगर आपकी और मेरे सिलेक्शन हो जाए तो हम बहुत बहुत खुशी की बात होगी, करंट अफेयर्स भी हो जाए, इसके साथ साथ आप स्टैटिक पार्ट भी पढ़ लीजिए, ठीक है। बट स्टिल अगर आपको आ, आप कोई डाउट रहता है तो आप पूछ सकते हैं। And if you want this PDF then write to my email ID and please don't forget to like, share and subscribe. Thank you.